Hello and welcome to loveneeshsirkiclass. आज की शिक्षा निदेशालय राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली की worksheet worksheet नंबर 33 जो कि कक्षा सातवीं के विद्यार्थियों के लिए है। यह ली गई है सामाजिक विज्ञान के इतिहास विषय से और इसमें आज हम फिर से एक बार पाठ ईश्वर से अनुराग को जारी रख रहे हैं। तो चलिए बिना समय गवाए शुरुआत करते हैं मेरे साथ और समझने की कोशिश करते हैं और देखते हैं कि आज हम इसमें किस टॉपिक पर चर्चा करने वाले हैं। तो वो टॉपिक है दक्षिण भारत में भक्ति का एक नया प्रकार, नयनार और अलवार। यानी ये जो भक्ति की शुरुआत हुई, ये कहा जाता है कि ये दक्षिण भारत से इसकी शुरुआत हुई। चलिए जानते हैं कि कैसे हुई। सातवीं से नौवीं शताब्दी के बीच कुछ नए धार्मिक आंदोलनों का प्रादुर्भाव हुआ। यानी सातवीं से नौवीं का मतलब होता है, सातवीं शताब्दी का मतलब है सन 601 से लेकर 699 तक, और नौवीं शताब्दी का मतलब है सन 801 से 801 कह दें या 800 से कह दें, 800 से 899। तो सातवीं का मतलब हुआ 600 से 699 और नौवीं का मतलब हुआ 800 से 899। इन आंदोलनों का नेतृत्व नयनारों यानी शैव संतों और अलवारों यानी वैष्णव संतों ने किया। कुछ नए धार्मिक आंदोलन उनकी शुरुआत हुई और इन आंदोलनों को शुरू करने वाले कौन थे? शैव संत जिन्हें नयनार कहते थे और वैष्णव संत जिन्हें अलवार कहते थे, उन्होंने इसकी शुरुआत की। ये संत सभी जातियों के थे। ये शिव एवं विष्णु के प्रति सच्चे प्रेम को मुक्ति का मार्ग बताते थे। उन्होंने संगम साहित्य, तमिल साहित्य का प्राचीनतम उदाहरण और सामान्य सन यानी ईसवी सन की प्रारंभिक शताब्दियों में रचित, उसमें समाहित प्यार और शूरवीरता के आदर्शों को अपनाकर भक्ति के मूल्यों में उनका समावेश किया। नयनार और अलवार घुमक्कड़ साधु संत थे, यानी ये दोनों तरीके के जो लोग थे, संत थे, नयनार और अलवार, ये घुमक्कड़ किस्म के थे। वे जिस किसी स्थान या गांव या में जाते थे तो वहां के स्थानीय देवी देवताओं की प्रशंसा में सुंदर कविताएं रचकर उन्हें संगीतबद्ध करते थे। भक्ति साहित्य के उत्तर से दक्षिण आने के संदर्भ में एक प्रसिद्ध कहावत कही जाती है, भक्ति द्राविड़ी उपजी लाए रामानंद, यानी अर्थात भक्ति का उदय दक्षिण भारत में हुआ और उसे रामानंद उत्तर भारत लेकर आए। अब आप समझे? तो चलिए अब इन नयनारों और अलवारों के बारे में कुछ और जानकारी प्राप्त करते हैं।
देखो, जो नयनार थे इनकी संख्या थी तिरसठ। तिरसठ थी इनकी संख्या किनकी? नयनारों की। नयनार जो थे वे भगवान शिव और उनके अवतारों के भक्त थे। जो नयनार लोग थे वो भगवान शिव और जो उनके अवतार हैं उन्हीं के भक्त थे, उनकी भक्ति करते थे। वे कुम्हार, अस्पृश्य, कामगार, किसान, शिकारी, सैनिक, ब्राह्मण और मुखिया जैसी अनेक जातियों में पैदा हुए थे। सर्वाधिक प्रसिद्ध नयनार थे अप्पार, संबंदर, सुंदरार और मनिक व सागर। तो जो प्रसिद्ध नयनार थे उनके नाम हमने फिर से एक बार देख लें हम। अपार, संबंदर, सुंदरार और मनिकवासगर। उनके गीतों के दो संकलन हैं, तेवरम और तिरुवाचकम। फिर अलवार की बात करते हैं। जो अलवार थे उनकी संख्या बारह थी। नयनार तिरसठ थे और अलवार कितने थे? बारह। ये जो अलवार होते थे ना, ये भगवान विष्णु और उनके अवतारों के भक्त थे। जैसे नयनार भगवान शिव और उनके अवतारों के भक्त थे, ऐसे जो अलवार थे वो भगवान विष्णु और उनके अवतारों के भक्त थे। वे भी भिन्न भिन्न प्रकार की पृष्ठभूमि से आए थे। सर्वाधिक प्रसिद्ध अलवार थे पेरिय अलवार, उनकी पुत्री अंडाल, तोंडर टिप्पोड़ी अलवार और नम्माल अलवार। आप देख रहे हैं ये नाम थोड़े से अजीब लग रहे हैं ना, क्योंकि हम उत्तर भारत में तो इन नामों को सुनते नहीं, तो इससे पता चलता है कि जो भक्ति है वो दक्षिण भारत से उत्तर भारत की तरफ आई। तो ये नाम उन्हीं भाषा के शब्दों के हैं। उनके गीत दिव्य प्रबंधम में संकलित हैं। अब धार्मिक जीवनी और संत जीवनी लेखन, संतों की जीवनियां लिखना, इसके बारे में चर्चा करते हैं। देखो, धार्मिक जीवनी या फिर संत जीवनी लेखन, संतों की जीवनियां लिखना। दसवीं से बारहवीं सदियों के बीच चोल और पांड्यन राज्यों राजाओं ने उन अनेक धार्मिक स्थलों पर विशाल मंदिर बनवा लिए जहां संत कवियों ने यात्रा की थी। इस प्रकार भक्ति परंपरा और मंदिर पूजा के बीच गहरे संबंध स्थापित हो गए। यही वह समय था जब उनकी कविताओं का संकलन तैयार किया गया था। इनके अलावा अलवारों और नयनारों संतों की धार्मिक जीवनियां भी रची गई। आज हम भक्ति परंपरा के इतिहास लेखन में इन जीवियों का स्रोत के रूप में उपयोग करते हैं। तो देखा आपने कि किस तरह से जो दसवीं से बारहवीं सदियों के बीच में जो चोल और पांड्यन राज थे, राजा थे, उन्होंने क्या किया, जहां जहां पर ये संत गए थे ना और इन्होंने अपने प्रवचन दिए या रुक के रहे, वहां वहां उन्होंने मंदिर बनवा दिए थे। इस तरीके से क्या हुआ, भक्ति परंपरा और मंदिर पूजा के बीच एक संबंध बनता चला गया और इस तरह से धीरे धीरे भक्ति फैली। चलिए अब हम इसके प्रश्नोत्तर करने का प्रयास करते हैं, लेकिन उससे पहले गतिविधि नंबर एक, पाठ्यपुस्तक हमारे अतीत भाग दो में दी गई मनिकवासगर की रचना का अध्ययन करें एवं बताएं इनमें इसमें कवि ने भगवान के साथ अपने संबंध का कैसा वर्णन किया है। तो चलिए देखते हैं।
देखिए, ये है हमारी गतिविधि नंबर एक कि पाठ्यपुस्तक हमारे अतीत भाग दो में दी गई मनिकवासगर की रचना का अध्ययन करें और बताएं कि इसमें कवि ने भगवान के साथ अपने संबंधों का कैसा वर्णन किया है। तो देखिए, इसमें कवि ने भगवान के साथ अपने संबंधों का बहुत ही सुंदर वर्णन किया है। उन्होंने कहा है कि आप मेरे तारनहार हो, मैंने आपकी शरण ली है, मैं आपसे दूर कभी नहीं हो सकता। मेरे इस हाड़ मांस के पुतले में आप सोने के मंदिर की तरह हो। आपने मेरे सारे दुखों को, मेरे सारे जन्म मृत्यु का कष्ट और माया मोह सब हर लिया है। मुझे इन सबसे मुक्त कर दिया गया। फिर इसके बाद सही व गलत बताइए। भक्ति का उदय दक्षिण भारत में हुआ, ये सही है या गलत? ये तो बिल्कुल सही है। फिर नयनार की संख्या बारह थी, बताइए नयनार की संख्या बारह थी? नहीं, गलत। नयनार की संख्या कितनी थी? तिरसठ थी। और अलवार जो है वो भगवान विष्णु के भक्त थे। जी हाँ, तो ये बिल्कुल सही है, जो अलवार लोग थे वो सब भगवान विष्णु के। तो ये तो थी आज की वर्कशीट। अगर मेरे इस तरह समझाने से अब आपको समझ में आने लगा है ना, तो इस चैनल और वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए। और टेलीग्राम ऐप पर जो हमारा चैनल है ना, loveneesh sirkiclass, उसको ज्वाइन करना ना भूलें। उसको ज्वाइन करने का लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। लेकिन ये भी याद रखें, घर से बाहर निकलते समय, खास तौर से स्कूल जाते समय अपना मास्क अवश्य लगाएं और जब भी आपकी बारी आए कोरोना का टीकाकरण जरूर करवाएं, क्योंकि कोरोना को हराना है और जिंदगी को एक बार फिर से सुहाना बनाना है। इसी उम्मीद के साथ बहुत बहुत धन्यवाद।